नमस्ते दोस्तों, मैं हूं रिमता and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज जिस मूवी को मैं एक्सप्लेन करूंगी वो है baghead, जो कि 2023 में रिलीज हुई है और IMDb पे इसकी रेटिंग 5.4 की है। दोस्तों, इस मूवी का कॉन्सेप्ट थोड़ा अलग है एंड I am sure ये मूवी आपको पसंद आने वाली है। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी की शुरुआत ओवन नाम के एक आदमी से होती है, जिसके पास नील नाम का एक आदमी आता है, जो उसे कुछ पैसे दे के कहता है कि वो उससे बात करना चाहता है। लेकिन ओवन उसे वही कहता है जो वो अभी तक वहां आने वाले लोगों से कहता आया है कि यहाँ से चले जाओ। जिसके बाद हम ओवन को खुद को रिकॉर्ड करता हुआ देखते हैं, जिसमें वो बताता है कि उसकी वो बिल्डिंग यानी कि पब एक स्पेशल किराएदार के साथ आती है जो बेसमेंट में रहती है। वो रिकॉर्डिंग में किसी से कहता है कि अब जब तुम्हारा नाम प्रॉपर्टी पे है तो तुम उसके प्रोटेक्टर हो और तुम्हारा काम है कि वो बेसमेंट से बाहर ना आए, क्योंकि ये तुम्हारे लिए खतरनाक होगा और अगर तुम ये देख रही हो तो मतलब मैं मर चुका हूँ। हम देखते हैं कि ओवन बेसमेंट में जाता है। ओवन उस बेसमेंट को जलाने वाला था और जो उस बेसमेंट में है वो ओवन को बहका देती है, जिससे ओवन जल के मर जाता है। अब हम आयरिस और केटी नाम की दो दोस्तों को देखते हैं। जब आयरिस को एक कॉल आता है जिसमें उसे उसके पिता की मौत की खबर मिलती है और आयरिस का पिता ओवन है। अब ओवन अपने पिता की डेड बॉडी को पहचानने के लिए जाती है, जिसे वो देखकर हैरान थी। जिसके बाद आयरिस से उसके पिता की प्रॉपर्टी का एग्जीक्यूटर मिलता है, जो उसे उसके पिता का नाइट क्लब दिखाता है, जो 400 साल पुराना था और अब आयरिस को मिलने वाला था। कई लोगों ने उसे वापस बनाने की कोशिश की, लेकिन बिल्डिंग बहुत बेकार हालत में है, इसलिए एग्जीक्यूटर आयरिस को वो बिल्डिंग बेचने को कहता है, लेकिन आयरिस इसे बेचना नहीं चाहती। रात को केटी का कॉल आता है, जब वो आयरिस को उसके पिता की बॉडी को याद ना करने के लिए कहती है और अच्छी यादों को याद करने के लिए कहती है, लेकिन आयरिस के पास उसके पिता के साथ की कोई भी अच्छी याद नहीं थी। उसे उदास देखकर केटी उसके पास आने वाली है। अब रात में आयरिस उस बेसमेंट के पास जाती है, जब पीछे से कोई जाता हुआ दिखता है और वो है नील, जो आयरिस से वही डील करने आया है जो वो ओवन के साथ नहीं कर पाया था, यानी वो अपनी मरी हुई वाइफ से मिलना चाहता है ताकि वो उसको लास्ट बार गुड बाय कह सके। वो आयरिस को बेसमेंट वाली लेडी के बारे में बताता है जो मरे हुओं को बुला सकती है, लेकिन आयरिस को विश्वास नहीं था क्योंकि उसे उस लेडी और बेसमेंट के बारे में कुछ भी नहीं पता था। अब नील उसे पैसे देता है और आयरिस को इसकी जरूरत थी, इसलिए वो डील के लिए तैयार हो जाती है और नील को कल रात आने के लिए कहती है क्योंकि अभी उसके पास बेसमेंट की चाबी नहीं है। अगले दिन क्वीन हेड यानी वो क्लब आयरिस के नाम हो जाता है और आयरिस को बस वो डीड साइन करनी है जो वो कर देती है। यहाँ एग्जीक्यूटर उसे एक कैसेट देता है जिसमें इंस्ट्रक्शंस थे जो ओवन ने छोड़े थे। अब बेसमेंट की लेडी वाली बात आयरिस केटी को बताती है कि लोग उसके पिता के पास आया करते थे उस बेसमेंट में जाने के लिए और अब उसने नील से डील की है। केटी उसे मना करती है, लेकिन आयरिस उसे मना लेती है अब रात में ये दोनों नील के साथ बेसमेंट में जाते हैं और उस लेडी यानी क्रीचर को बाहर बुलाते हैं। पहले तो आयरिस और केटी को ये मजाक लगता है, फिर वो लेडी दीवार में बने एक छेद से बाहर आती है जो अटैक करने वाली थी और तब हमें पता लगता है कि ये बस आयरिस का कहना मानती है क्योंकि आयरिस अब उसकी गार्डियन है और आयरिस उसे कुर्सी पे बैठने के लिए कहती है और उसके सर पे एक बैग हमेशा रहता है। अब नील उस बैग हेड के हाथ में अपनी वाइफ की अंगूठी देता है और वो बैग हेड उस अंगूठी को खा लेती है और एक लेडी में बदल जाती है जो कि नील की वाइफ नहीं बल्कि उसकी माँ थी जो 20 साल पहले मर गई थी। उन्हें देख के नील हैरान था, उसे लगता था कि वो इन सब की वजह है और कुछ पल बाद उसकी माँ के अंदर से वो शैतान बोलता है कि नील ही इन सब की वजह है। उसकी माँ कभी बच्चा नहीं चाहती थी, वो पल पल मरती रही और नील अपनी माँ को कभी प्यार नहीं करना चाहता था, लेकिन अब वो बड़ा हो गया है और ये कहते हुए वो शैतान नील को उसकी माँ को किस करने को बोलता है। हम देखते हैं कि उस शैतान के मुंह से पानी निकलने लगता है, तब आयरिस उसका मुंह बैग से ढक देती है। अब बैग हेड मुंह से नील की वाइफ की अंगूठी उगलता है और वो शैतान वापस अपने रूप में लौट जाता है और नील बच जाता है और आयरिस नील को वहां से ले जाती है। दोस्तों, बैग हेड के साथ सिर्फ दो मिनट ही आप मरे हुओं से बात कर सकते हैं, जिसके बाद वो वापस उस लेडी में बदल जाएगी। ये बात इन्होंने ध्यान नहीं रखी। अब आयरिस और केटी बैठ के ओवन की वो रिकॉर्डिंग देखते हैं जहां पता लगता है कि बैग हेड सिर्फ आयरिस की बात मानेगी और आयरिस उस दीवार के दूसरी तरफ ना जाए। यहाँ आयरिस को बैग हेड की पावर्स को यूज करने के लिए मना किया जाता है क्योंकि जितना ज्यादा वो बैग हेड से बात करेंगे वो उतनी ज्यादा पावरफुल होती जाएगी। दोस्तों, बैग हेड दिमाग पढ़ सकती है। या ओवन ये भी बताता है कि चाहे तुम कहीं भी जाओ, बीमारी और मौत तुम्हें फॉलो करेगी और बैग हेड इन्हें किसी तरह वापस बेसमेंट में बुलाने की कोशिश करेगी और इन्हें उसे बेसमेंट से निकलने नहीं देना है क्योंकि आयरिस ही अब उस दुनिया और इस दुनिया के बीच में खड़ी है। यहाँ रिकॉर्डिंग से आयरिस को पता लगता है कि उसका पिता उससे प्यार करता था और उसे एक बार देखना चाहता था, क्योंकि उसका पिता नहीं चाहता था कि आयरिस को ये कर्स लगे। वो अभी तक अपने पिता को गलत समझती रही। केटी आयरिस को समझाती है कि ये जगह सेफ नहीं है, लेकिन आयरिस एक बार नील से डील करना चाहती है, जिसके बाद वो वापस जाने का वादा करती है और केटी मान जाती है। अब बेसमेंट की सीढ़ी पर आयरिस डू नॉट क्रॉस लिख देती है और बैग हेड को ऑर्डर देती है कि वो बेसमेंट से बाहर ना आए। उधर केटी को एक फोटो मिलती है जिससे पता लगता है कि वो ओटो वॉकलर की है, जो कि फ्रीडलैंड का था, और रिसर्च से पता चलता है कि वो उस बिल्डिंग का ओनर था जिसने खुद की जान ले ली थी और अब ओटो केटी को हॉन्ट करता है, जिसके पल भर बाद वो गायब हो जाता है। इधर हमें पता लगता है कि नील को एक आदमी से बैगहेड के बारे में पता लगा था और अब वापस आके नील फिर से बैगहेड को सारा की चेन देता है और बैगहेड सारा में बदल जाती है। दोस्तों, सारा एक्सीडेंट में मारी गई थी और यहाँ आता है ट्विस्ट, क्योंकि नील सारा से मिलकर उसे गुड बाय कहने नहीं बल्कि जवाब मांगने आया था कि सारा किससे मिलने गई थी और वो किसके साथ थी। वो नील को छोड़ने वाली थी, तभी दो मिनट पूरे हो जाते हैं और baghead इन्हें धोखा देती है और अपने असली रूप में दिखती है। वो आयरिस पे हमला कर देती है। तब केटी उसके मुंह को ढक देती है और आयरिस बच जाती है। लेकिन यहाँ baghead कहती है कि वो और आयरिस दोनों ही कैदी हैं, जिसके बाद नील दोबारा ट्राई करने को कहता है, लेकिन केटी उसे वहां से जाने के लिए कहती है। तब आयरिस को baghead उसके पिता के रूप में दिखती है और दिखाती है कि उस रात ओवन ने अपनी पत्नी की आत्मा को बुलाया था, लेकिन वो जानता था कि वो baghead है और ओवन उस क्लब को जलाने वाला था, लेकिन baghead ने धोखे से ओवन को ही जला के मार दिया और ये सब कुछ आयरिस देख रही थी। अब दोस्तों उसी रात आयरिस को सपना आता है जब उसे अपना पिता दिखता है जो अपने चेहरे की खाल नोच रहा था और उसका मुंह भयानक दिखता है। और जब आयरिस उसका गला दबाती है तो आयरिस को ही हर्ट होना शुरू हो जाता है। होश आने पे जो चाबी आयरिस ने गले में पहन रखी थी उससे उसका गला दब रहा था कि तभी केट आके उस धागे को काट देती है। अब बेसमेंट को लेके आयरिस और केटी में बहस हो जाती है, जहां आयरिस थक गई थी अपनी पुरानी लाइफ को जीते हुए और अब उसके पास ये क्लब ही बचा है और नील अमीर है, वो उससे डील कर कर कमा सकती है, लेकिन केटी उसे रोकती है क्योंकि जो भी बेसमेंट में है उन्हें इसके बारे में नहीं पता है। आयरिस उसे गुस्से में सुना देती है और केटी वहां से चली जाती है। अब आयरिस अपने पिता की आत्मा को baghead के जरिए बुलाती है और केटी फ्रीडलैंड पहुंचती है, जहां उसे पता लगता है कि ओटो इस श्राप से भागने की कोशिश कर रहा था। वो वहाँ की कटिंग्स उठा लेती है और आयरिस को कॉल करके कहती है कि वो पुराने ओनर के घर आई है और शायद इससे बचने का जवाब ओटो के पास होगा। उधर ओवन की आत्मा आयरिस को उसे वापस ना बुलाने के लिए कहती है और baghead की पावर्स को यूज करने के लिए मना करती है। अब इससे छुटकारा पाने के लिए आयरिस कॉन्ट्रैक्ट जला देती है, लेकिन वो पेपर जलता नहीं है। तभी वहाँ केटी आ जाती है और आयरिस को ढूंढने लगती है, लेकिन आयरिस नशे में बेहोश थी। उसे ढूंढने के लिए केटी बेसमेंट में जाती है, जब उसे ओटो की आत्मा दिखती है जो उसे सारी कहानी बताता है कि उनकी किस्मत 400 साल पहले लिखी जा चुकी थी। दोस्तों प्राचीन समय में कुछ भाइयों को एक लेडी मिली थी जो मरे हुओं को बुला सकती थी, जिसकी पावर्स को उन भाइयों ने अब्यूज किया और जब उस लेडी ने मना किया तो उन्होंने उसे डायन कहा और उसे जला के मार दिया, लेकिन मौत भी उसे हरा नहीं पाई और मर के लौटने के बाद उसका बदला और भयानक हो गया, जिसके बाद फसलें सूख गईं और प्लेग फैल गया। उसे रोकने के लिए उन भाइयों ने एक डार्क रिचुअल करके उसे एक दीवार में बंद कर दिया और उसे भूल गए। लेकिन उन भाइयों की पीढ़ी ने उस लेडी की पावर को फिर से यूज करने का सोचा और दीवार तोड़ दी, और जितना वो उस औरत की पावर्स को यूज करते गए उतना ही वो ताकतवर बन गई और वो आदमी मारे गए। और अब बस उसका गार्डियन दो दुनिया के बीच में खड़ा है, जिसने वो डीड साइन की है उसे श्राप मिला है कि वो उस औरत को बाहर ना आने दे। लेकिन केटी गार्डियन नहीं है और वो सब कुछ पूछ रही थी, इसलिए baghead जो ओटो के रूप में थी वो उस पर हमला कर देती है अब जब सुबह आयरिस उठती है तो कॉल पे उसे केटी की आवाज़ सुनाई देती है, जो उसे बाहर निकालने के लिए कह रही थी, लेकिन बेसमेंट में कोई नहीं था, इसीलिए आयरिस अपनी दोस्त को ढूँढने के लिए दीवार के पार चली जाती है, जहां उसे केटी मिलती है। अब ये दोनों जब बाहर आने लगते हैं तब आयरिस को केटी की लाश मिलती है और जो उसके साथ थी वो baghead थी, जिसके बाद वो छत पर चलती नजर आती है जो बहुत भयानक लग रही थी। तभी नील आके आयरिस को बचा लेता है और उसे पिल्स देकर आराम करने के लिए कहता है। अब रात में आयरिस को नील बेड पे नहीं दिखता है, इसीलिए वो बेसमेंट में जाती है, जहां नील baghead से डील कर रहा था कि वो उस जगह को ले लेगा, लेकिन इसके बदले में वो जब चाहे सारा से मिल सके और उसके साथ रह सके, इसलिए वो डीड के पेपर्स पे अपना नाम लिखता है जो अपने आप ही मिट जाता है। और यहाँ आता है एक ट्विस्ट, जब हमें सच पता लगता है कि उस रात सारा और नील के बीच में लड़ाई हुई थी और नील ने सारा को पिल्स दी थी। सारा नील से किसी आदमी की वजह से नहीं बल्कि डर की वजह से उसे छोड़ने वाली थी, क्योंकि वो अपने बच्चे को उस घर में जन्म नहीं देना चाहती थी। और इन्हीं सब बातों में दो मिनट पूरे हो जाते हैं। तब baghead उसे बताती है कि वो अभी भी फैमिली की तरह रह सकते हैं अगर वो आयरिस को मार दे जैसे उसने सारा को मारा था। और ये सारी बात आयरिस वहीं छुप कर सुन रही थी। ये जानने के बाद नील आयरिस को मारने के लिए उसके पीछे भागता है और उसे छत से गिरा देता है, जिससे आयरिस की मौत हो जाती है। अब वो आयरिस को लेकर baghead के पास आता है और उसे आयरिस का सेलफोन देता है ताकि आयरिस नील का नाम उस डीड में डाल दे। अब baghead आयरिस के रूप में आती है और नील डीड पे उसका नाम डालने को कहता है, लेकिन बातों बातों में दो मिनट पूरे हो जाते हैं और यही नील की सबसे बड़ी गलती थी। उसने गार्डियन को ही मार के उसका रूप लेने को कहा और क्योंकि आयरिस का नाम अभी भी डीड में है और baghead अब आयरिस बन गई है, इसीलिए अब वो खुद की मास्टर है और वो फ्री हो गई है। अब वो सारा और नील की माँ के रूप में नील को जान से मार देती है और वहां से चली जाती है। एंड सीन में हम देखते हैं कि डीड जल जाती है और क्लब में आग लग जाती है और बस ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। दोस्तों, baghead यानी कि वो लेडी एक shape-shifting क्रीचर है जो किसी मरे हुए की कोई भी चीज को खाकर उसका रूप ले सकती है और इंसान को मरे हुए से बात करने के लिए सिर्फ दो मिनट मिलते हैं, लेकिन इन लोगों ने बार-बार उसकी पावर्स को यूज किया, इसीलिए वो और पावरफुल बन गई और इन्हें इन्फ्लुएंस करके आजाद हो गई। दोस्तों, जैसा कि हमने देखा कि वो लेडी ही मास्टर बन गई, इसीलिए वो आयरिस का रूप लेके दुनिया में घूमेगी। लेकिन बहुत से सवाल इस मूवी में अभी भी हमें नहीं मिले हैं और शायद इसके जवाब हमें इसके आने वाले पार्ट में मिले। तो दोस्तों, ये था मेरा movie explaination baghead को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको ये movie explaination पसंद आया होगा। अगर आपको ये movie explaination पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, इससे मेरी बहुत मदद होती है। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.